आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है कि हमें फंक्शन की Continuity चेक करनी है। हमें फंक्शन कौन-कौन से दिए गए हैं? दो फंक्शन दिए गए हैं। पहला फंक्शन क्या है? Two into x raise to power five minus eight into x square plus eleven upon x raise to power four plus four x square plus eight x square plus eight x plus four. और दूसरा फंक्शन क्या दिया गया है? Three x cube three sine cube x plus cos square x plus one upon four cos x minus two. ठीक है, तो अब इस चीज, इसकी Continuity पहले हम फर्स्ट फंक्शन की Continuity को चेक करते हैं। ठीक है, अब नोटिस कीजिएगा कि जो ऊपर वाला फंक्शन है वो क्या है? पॉलिनोमियल है, और इवन नीचे वाला जो फंक्शन है वो भी क्या है? पॉलिनोमियल है। ठीक है, तो पॉलिनोमियल हमेशा क्या होते हैं? कॉन्टिन्यूस होते हैं for all x belongs to real. ठीक है, लेकिन अब क्या प्रॉब्लम है कि जो डिनोमिनेटर में है हमारे पास, ये पूरे फंक्शन को डिसकंटिन्यू कर देगा जब हमारे पास इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी किसी x, x belongs to real पे। अब देखते हैं कि वो कौन सी वैल्यूज होंगी जिसपे हमें ये फंक्शन क्या देगा, जीरो वैल्यू देगा। सबसे पहले हम इसको एज इट इज लिख लेते हैं, four x raised by four plus four x square plus eight x square plus eight x plus four. ठीक है, अब क्या करते हैं कि इसको, इसको और इसको एक साथ कर लेते हैं और हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस टू का होल स्क्वायर। ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, eight x square plus eight x, और यहाँ पे हम क्या करते हैं, plus one by four minus one by four को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो ये किसके बराबर आ जाएगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर प्लस टू का whole square plus two root two x plus one by two का whole square minus one by four. अब नोटिस कीजिएगा कि किसी भी हमारी एक्स की कोई भी हम जहाँ यहाँ पे ले, एक्स की वैल्यू ले आए तो हमारे पास ये कभी भी ज़ीरो के बराबर नहीं आएगा। ठीक है, तो हमारा ये फंक्शन कभी भी ज़ीरो के बराबर नहीं आएगा। तो ये पूरा का पूरा जो फंक्शन हमें दिया हुआ है वो हमेशा कॉन्टिन्यूड, कॉन्टिन्यूस होगा for all x belongs to real. ठीक है, अब हमारे पास जो सेकंड फंक्शन है, सेकंड फंक्शन क्या दिया गया है, three sine cube x plus cos square x plus one upon four cos x minus two. अब इसमें भी यही है कि जो ऊपर वाला फंक्शन है वो हमेशा कॉन्टिन्यूस होगा for x, for all x belongs to reals, और इवन जो नीचे वाला भी फंक्शन है वो भी हमेशा कॉन्टिन्यूस होगा for all x belongs to real लेकिन ये ये अभी डिनोमिनेटर में चल गया। अगर ये ज़ीरो हो जाएगा तो ये पूरे फ़ंक्शन के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो अब हम देखते हैं कि जो ये नीचे वाला फ़ंक्शन है, ये ज़ीरो कौन कौन सी वैल्यूज़ पे देता है। अगर हम four cos x minus two को ज़ीरो के बराबर रख दें और कॉस एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या निकल के आएगी? वन बाई टू निकल के आएगी। ठीक है? तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या निकल के आएगी? Two n pi plus minus pi by three. ठीक है? Where n belongs to integer ठीक है? एन यहाँ पे इंटीजर से बिलोंग करेगा। तो अब हमें पता चल गया कि ये ये जो फ़ंक्शन है कॉन्टिन्यूस होगा for all x belongs to real पर वो पॉइंट्स छोड़ के जहाँ पे ये जो नीचे वाला जो हमारा फ़ंक्शन है, वो ज़ीरो बना दे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? R minus two n pi plus minus pi by three तो जो ये वाला फ़ंक्शन तो कॉन्टिन्यूस होगा for all x belongs to real लेकिन ये वाला फ़ंक्शन कॉन्टिन्यूस होगा सिर्फ़ इन एक्स की वैल्यूज़ पे। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।